हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत वेलकम करती हूँ फिर से आप सबका। तो आज हम लोग बनाएंगे मैंगो फालूदा की ये बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। ठंडी ठंडी ये मैंगो फालूदा की रेसिपी समर के सीज़न में बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए इसे हम लोग बनाना शुरू कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ weikfield Falooda mix को, जो मैंगो फ्लेवर में मैंने ले लिया है। मार्केट में भी मिल जाएगा आपको और ऑनलाइन भी। एक लीटर दूध मैंने ले लिया है और एक लीटर दूध में हम लोग 200 ml पानी को डाल रहे हैं। पानी को मैंने मिक्स कर दिया है और इसे हम लोग चूल्हे पे चढ़ा देंगे। जब दूध उबलना शुरू हो जाएगा तो इसमें हम लोग फालूदा मिक्स के पैक को खोल करके डाल देंगे। तो पूरा खाली कर देंगे और सारा पैक का जितना भी मिक्स है फालूदा मिक्स, उसको मैंने इसमें डाल दिया है। इसे हमें 10 से 15 मिनट तक के लिए पकाना है। 10 से 15 मिनट तक इसे हम लोग पकाएंगे और चलाते रहेंगे, नहीं तो कहीं नीचे से जल ना जाए। तो इसे आप चलाते रहें बीच-बीच में और ज़्यादा देर तक इसे ऐसे ही ना छोड़ दें। इसे चलाते हुए पकाएं और 10 से 15 मिनट तक आप इसे ऐसे ही पकाते रहें चलाते हुए। तो फ्रेंड्स ये देखिए दूध बहुत सूख चुका है और फालूदा जो है वो क्रीमी टेक्सचर का बन गया है। तो कुछ इस तरह का जब टेक्सचर आ जाए, 10 से 15 मिनट पक चुका है, तो उसके बाद ये पक चुका है तो इसे हम लोग अब बंद कर देंगे चूल्हे को और इस फालूदा को हम लोग ठंडा होने देंगे और उसके बाद फ्रिज में थोड़ी देर रख के चिल कर लेंगे। तो ध्यान रखें आपको इसको फ्रीज़र में नहीं डाल देना है, फ्रिज में बस चिल करने के लिए थोड़ी देर के लिए रखना है। तो मैंने इसे बहुत अच्छे से चिल कर लिया है। तो ये रहा हमारा मैंगो फालूदा, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। ऊपर से मैं थोड़ा सा इसमें पिस्ता सजा दे रही हूँ, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी सजा दे रही हूँ। आपके पास चेरी है तो आप चेरी सजा सकते हैं। तो ये रही फ्रेंड्स हमारी बहुत ही टेस्टी सी मैंगो फालूदा। बनाने में बहुत ही इजी है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करें, मेहमानों को सर्व करें, ज़रूर मेहमान आपके कहेंगे कि आपने इसे बाहर से मंगवाया हुआ है, इतना टेस्टी बनता है ये। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पर पसंद करते हैं मेरे चैनल को, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बड़ी आसानी से आपको मिल जाएगी। तो मिलेंगे हम लोग फिर से नई नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you.